Sin city, episode छिहत्तर से लेकर अस्सी तक। जादुई घड़ी की सुइयाँ रात होने का संकेत दे रही थीं और फॉस्ट शाम के अंधेरे में डूबा हुआ था। किंवदंतियों के शहर में रात का समय सामान्य काले और सफ़ेद रंग का नहीं था, बल्कि चमकीला और रंगीन था। चौथा और पांचवां चाँद आसमान के दोनों छोर पर ऊँचा लटका हुआ था, हल्का नीला और बैंगनी रंग मिलकर रात को रोशन कर रहा था। अगर कोई फॉस्ट के दरवाजों से बाहर निकलकर अनंत मैदानों के रात के आसमान को देखे तो दोनों चाँद बहुत दूर होंगे। शायद उस दूरी की वजह से चांदनी का रंग बहुत दूर तक नहीं पहुँच पाता, जिससे नॉरलैंड में रात एक काले और सफ़ेद रंग की हो जाती है। प्रकाश की पट्टियाँ ऊपर की ओर लटकी हुई थीं, जो अपनी अद्भुत कक्षाओं में बहुत धीरे धीरे घूम रही थीं। सात चाँद एक निश्चित पैटर्न में उनके पीछे चल रहे थे, लेकिन मनुष्य कभी भी चाँद के इंद्रधनुष के पीछे के रहस्य को नहीं समझ पाए थे, यहाँ तक कि जब से वे फॉस्ट में बसे थे। आज रात आसमान को रोशन करने के लिए हल्के नीले और बैंगनी चाँद की बारी थी, इसलिए इंद्रधनुष में दोनों फीके थे। फिर भी, चाहे वह कोई भी समय हो, सुनहरा चाँद हमेशा सबसे धुंधला होता था। पूरे साल, कुछ दिनों को छोड़कर, लोग शायद ही इसकी उपस्थिति को पहचान पाते हों। फॉस्ट की बादल परत के चारों ओर एक अतुलनीय रूप से बड़ी जादू संरचना थी जो शहर को सभी मौसमों में उष्णकटिबंधीय बनाए रखती थी, भले ही अनंत मैदानों में कठोर ठंड क्यों न हो। कभी कभी धुंध के माध्यम से जादुई प्रकाश के धागे देखे जा सकते थे, जो इसकी उपस्थिति का संकेत देते थे, और इनमें से अनगिनत धागे बादलों को एक शानदार इंद्रधनुष की तरह रंग देते थे। इसने फॉस्ट की रात को चकाचौंध बना दिया। उच्च द्वीप एकांत मौन में तैर रहे थे, लेकिन छठी और सातवीं परतें गतिविधि से भरी हुई थीं। हर इमारत चमकीली रोशनी से जगमगा रही थी, जो ये दर्शाता है कि यह वह जगह थी जहाँ पवित्र गठबंधन के सबसे शक्तिशाली परिवार एकत्रित होते थे। हर गुजरते मिनट के साथ अनगिनत षड्यंत्र और सौदे रचे जाते थे, और ये आदान प्रदान अक्सर निजी कमरों या भोजों में किए जाते थे। इस प्रकार, हर द्वीप की हर इमारत में कई निजी कमरे थे, और हर रात सभी प्रकार के भोज आयोजित किए जाते थे। यहाँ तक कि आर्चरॉन भी इसका अपवाद नहीं थे। उस रात का भोज न तो बड़ा था और न ही छोटा। ये महल के बाहर एक टॉवर में आयोजित किया गया था, जो उनके द्वीप के किनारे के करीब था। ये तीन मंजिला इमारत मूल रूप से बड़ी पार्टियों या समारोहों के लिए डिज़ाइन की गई थी, यहाँ तक कि आम अभिजात वर्ग की परंपरा के अनुसार बाहर एक बगीचा भी बनाया गया था। पहली और दूसरी मंजिल के उत्तरी विंग अनिवार्य रूप से बड़े बहुउद्देशीय कमरे थे, जिन्हें उन गतिविधियों के अनुसार कई छोटे क्षेत्रों में विभाजित किया गया था जिनके लिए उन्हें बनाया गया था। दूसरी ओर, दक्षिण विंग में विभिन्न आकारों के कमरे थे। तीसरी मंजिल का आधा हिस्सा द्वीप के सामने एक आंतरिक बालकनी थी, और छत को एक स्काई डेक की तरह डिज़ाइन किया गया था ताकि प्रतिभागी अन्य फ्लोटिंग द्वीपों के साथ साथ फॉस्ट के दृश्य का आनंद ले सकें। वर्तमान में, निचले स्तरों पर उत्तरी विंग के सभी अलग अलग क्षेत्रों को एक हॉल में जोड़ दिया गया था। जगह चमकदार रोशनी से जगमगा रही थी, और क्षेत्र के दोनों ओर लंबी मेजें खाने की प्लेटों से भरी हुई थीं। नौकरानियाँ और सेवक घूम घूम कर प्रतिभागियों को रेड वाइन के एक के बाद एक कप दे रहे थे और फिर उनके खाली गिलास ले रहे थे। वहाँ एक संगीत बैंड था जो कोने में बहुत जोश के साथ प्रदर्शन कर रहा था, हालाँकि प्रदर्शन इतना शानदार नहीं लग रहा था। वैसे भी मेहमान संगीत या किसी बेहतरीन वाइन से ज़्यादा एक दूसरे से बातचीत करने के मौके को लेकर चिंतित थे।
हॉल के बाहर घुमावदार गलियारे के पीछे अलग अलग आकार के आठ कमरे खोले गए थे और दूसरे तल पर और भी कमरे थे। ये निजी स्थान उन लोगों के लिए ज़रूरी सुविधा प्रदान करते थे जो किसी से निजी बात करना या अंतरंग बातचीत करना चाहते थे। हालाँकि, ऐसा कहा जा रहा है कि कई लोग बाद के लिए हरे भरे बाहरी बगीचे को पसंद करते हैं। हालाँकि वहाँ देखे जाने की संभावना ज़्यादा थी, लेकिन यह ज़्यादा रोमांचक था। इसके अलावा, ज़्यादातर लोगों को इस बात की परवाह नहीं थी कि कोई उन्हें देख रहा है या नहीं। इस रात का भोज आर्चरन की युवा पीढ़ी के लिए था और गैटन और उसके तेरह साथी बिल्कुल भी नहीं आए। युवा दो दो और तीन तीन की संख्या में इकट्ठे हुए थे, भोजन और शराब का आनंद लेते हुए एक दूसरे से बातचीत कर रहे थे। कहने की ज़रूरत नहीं कि उन्होंने यहाँ केवल अनौपचारिक या आंशिक रूप से खुले विषयों पर चर्चा की, जबकि वास्तविक बातचीत और सौदे केवल उपलब्ध कमरों या अन्य निजी कमरों में ही होते थे। फॉस्ट के चौदह के अलावा कई परिवार ऐसे भी थे जो मुख्य शहर में ज़मीन पर बस गए थे या संपर्क बिंदु स्थापित कर लिए थे। हालाँकि, चौदह लोग फ्लोटिंग द्वीपों के एकमात्र निवासी थे, जो सच्चे अभिजात वर्ग थे और बाकी लोगों से ज़्यादा विशेषाधिकार प्राप्त थे। हालाँकि आर्चरन को नए लोगों के रूप में देखा जाता था, फिर भी आर्चरन परिवार की पार्टी में निमंत्रण प्राप्त करने में सक्षम होना उच्च स्थिति का प्रतीक था। फॉस्ट के सभी परिवारों ने आर्चरन की सैन्य क्षमता को स्पष्ट रूप से पहचाना, खासकर तब जब गैटन ने अकेले ही सबसे निचले स्तर के सातवें और तीसरे दोनों द्वीपों पर विजय प्राप्त की। आर्चरॉन का उपयोग करने और नए लोगों को फॉस्ट में शामिल होने से रोकने की अपनी योजनाओं पर अपना सारा पैसा खर्च करने के बाद प्राचीन परिवार विभाजित हो गए थे। कई लोग गैटन की ओर मुड़ गए थे और उसे अपने साथ जोड़ने की कोशिश कर रहे थे। इस जानवर को गठबंधन के बाहर के लक्ष्यों पर हमला करने की कोशिश करके उसे अपने जाल में फंसाने की कोशिश कर रहे थे। गेटन द्वारा फॉस्ट में सफलतापूर्वक अपनी उपस्थिति स्थापित करने के बाद ही आर्चरन एक पारिवारिक कबीले की तरह दिखाई दिए। अभियान पर गए कई आर्चरन ने अपनी शाखाओं से युवाओं को फॉस्ट में भेजा था। इससे उन्हें अपने क्षितिज को व्यापक बनाने, उन्हें सुरक्षित रखने और विकसित होने के अधिक अवसर प्रदान करने का अवसर मिला। अंततः, इसका मतलब था कि भागीदारों को चुनने के अधिक अवसर भी। हालाँकि, जो लोग अपने युवाओं को यहाँ भेजना चाहते थे, वे मुख्य भूमि पर बहुत अच्छा प्रदर्शन नहीं कर रहे थे। जो लोग अपनी खुद की प्रसिद्धि में डूबे हुए थे, वे गैटन पर ध्यान भी नहीं देते थे। इसके बजाय, इनमें से कुछ सफल आर्चरन ने अपने विस्तार की गति को और भी तेज कर दिया, बल्कि उसे बदलने के लिए उत्सुक थे। हॉल में करीब दो दर्जन युवा आर्चरन थे, लेकिन रिचर्ड उनमें से नहीं था। वह ऊपरी मंजिल पर एक छोटे से हॉल में था, जहाँ असली पार्टी आयोजित की जा रही थी। इस भोज कक्ष ने अपने छोटे आकार की भरपाई अपनी साज सज्जा की अनूठी शैली से की। यहाँ के फर्श और दीवारें ज्वालामुखी के लावा से सजी हुई हैं, जबकि कमरे में रोशनी दीवारों पर जलती मशालों से आती है। हर सजावट धातु या पत्थर से बनी थी, जिसमें अभिजात वर्ग की दीवारों पर लटकने वाली सजावट और पर्दे पूरी तरह से गायब थे। कमरा बेहद गर्म था और हवा में सल्फर की हल्की गंध थी। ये कबीले के कब्रिस्तान में ज्वालामुखी के वातावरण के समान था, लेकिन गर्मी और इसकी कठोर परिस्थितियों के मामले में उतना चरम नहीं था। रिचर्ड के अलावा बैंक्वेट हॉल में चार युवक और नौ युवतियाँ खड़ी थीं, सभी की उम्र तेरह से अठारह के बीच थी।
उन्होंने स्वाभाविक रूप से तीन अलग अलग समूह बनाए थे, सभी एक दूसरे से बहुत परिचित लग रहे थे। रिचर्ड के दो सौतेले भाई और तीन सौतेली बहनें यहाँ थीं, जबकि बाकी शाखा परिवारों के युवा थे। उन सभी में समानता ये थी कि उनमें से किसी का भी अभी तक कोई साथी नहीं था। युवा सहजता से बातचीत कर रहे थे, उनके विषय युद्ध और सेक्स से ज़्यादा कुछ नहीं थे। इस भोज का उद्देश्य उन्हें एक साथ इकट्ठा करना था ताकि वे अपने साथी चुन सकें। ऐसा इसलिए था क्योंकि हालाँकि गेटन के दो अन्य बेटे वॉरेन और वेनिंगटन के साथ साथ उनकी दो वयस्क बेटियों वैनिका और डेमी को भी अपने साथी चुनने का अधिकार था, लेकिन ये कुछ सीमाओं तक सीमित था। अगर उन्हें कोई पसंद आता तो उन्हें पहले परिवार के उच्च पदाधिकारियों को सूचित करना पड़ता, जो अंततः तय करते कि उस जोड़ी को अनुमति दी जाएगी या नहीं। दूसरी ओर, कोने में खड़ा रिचर्ड अपनी मर्जी से अपना साथी चुन सकता था। इस प्रकार, वे सभी जानते थे कि वह यहाँ मुख्य पात्र था। यही कारण था कि वह उन दो लोगों में से एक था जो भीड़ में फिट नहीं बैठते थे। और दूसरी लड़की के बारे में क्या? वह एक लड़की थी जो काफ़ी नाजुक और कमज़ोर लग रही थी, कमरे के एक कोने में सोफे पर चुपचाप बैठी हुई थी। इस तरह के अवसरों पर औपचारिक पोशाक पहनना ज़रूरी था और लाल और काले रंग का संयोजन सभी आर्चरॉन के बीच एक अघोषित निर्णय था। ये दो रंग सल्फर और लावा का प्रतिनिधित्व करते थे, जो आर्चरॉन वंश का प्रतीक है। लगभग हर आर्चरॉन को धधकते तापमान और सल्फर की बदबू पसंद थी, क्योंकि वे किसी के वंश की शुद्धता और समृद्धि के साथ साथ वंश की क्षमताओं की शुरुआत का प्रतिनिधित्व करते थे। यहाँ केवल दो लोग थे जो इस कार्यक्रम के प्रति ज़्यादा उत्सुक नहीं थे, रिचर्ड और कोने में खड़ी वह कमज़ोर सी दिखने वाली लड़की। रिचर्ड की तरफ से उसे असहज महसूस हुआ क्योंकि सभी की निगाहें उसे घूर रही थीं, चाहे वे स्पष्ट हों या नहीं। उसकी असहजता का एक और कारण तीव्र ज्वालामुखी बॉलरूम था। आखिरकार यह उसका एल्वेन वंश ही था जो सबसे पहले जागा था। लेकिन क्या ये दूसरे लोग वाकई ज्वालामुखी के इतने शौकीन थे? उसे ऐसा लग रहा था कि सिर्फ वेनिंगटन, वेनिका और डैमी ही अपने वंश को यहाँ जगाने की प्रक्रिया में थे और अत्यधिक तापमान स्पष्ट हो रहा था। कई लोगों में बेचैनी के लक्षण दिख रहे थे, उनकी गर्दन से पसीने की बूंदें बह रही थीं और उनके चेहरों पर तनाव का भाव था। एक सच्चे खून वाले आर्चरन को 40 डिग्री के बॉलरूम में कुछ भी महसूस नहीं होगा। रिचर्ड, जिसने पहले ही इरप्शन के साथ अपने वंश को जगाया था, एक अच्छा उदाहरण था। यहाँ तक कि गैटन के साथ पारिवारिक कब्रों में ज्वालामुखी के मुहाने के पास खड़े होने पर भी वह गर्मी से अप्रभावित था। हालाँकि उन्हें व्यक्तिगत रूप से गर्मी ज़्यादा पसंद नहीं थी। जहां वे खड़े थे वहां का तापमान 70 डिग्री के करीब था। कमरे में मौजूद दूसरे लोग सिर्फ दिखावा कर रहे थे, जैसे कि वे खुद शुद्ध रक्त के हों। लंबे समय से चले आ रहे कई परिवारों में यह आम बात थी, क्योंकि कई लोग परिवार के मुखियाओं का पक्ष जीतने के लिए सच्चे खून की तरह व्यवहार करने की पूरी कोशिश करते थे। गैटन धूमकेतु की तरह उगाया था और अब रात के आसमान में सबसे चमकीले तारे की तरह था। अगर प्रतीक का विकल्प ज्वालामुखी होता तो ये लोग ऐसा व्यवहार करते जैसे वे इससे जुड़ी किसी भी चीज़ के लिए मर सकते हैं। और ज्वालामुखी का प्रतिनिधित्व करने के लिए उच्च तापमान और सल्फर की गंध से बेहतर क्या हो सकता है? इस सवाल का जवाब था लावा। लेकिन जाहिर है, इनमें से कोई भी चूहा खुद को लावा में नहीं फेंकेगा। रिचर्ड उपहास से भर गया क्योंकि उसने बॉलरूम में नज़र दौड़ाई। उसकी नज़र फिर से लड़की पर पड़ी, कुछ देर तक वहीं रुकी रही, फिर उसने नज़रें फेर लीं।
गलती उसकी नहीं थी, उसने काले और लाल रंग के समुद्र में एक लंबा सफ़ेद गाउन पहना हुआ था। भले ही उसने ज़्यादा एक्सेसरीज न पहनी हो, लेकिन वह वाकई आकर्षक लग रही थी। उसके दिमाग में उसके बारे में जानकारी तैर रही थी, कोको मिल्ली आर्चरन। उम्र सोलह, लंबाई एक सड़सठ मीटर और लेवल दो जादूगर। वह पेरे आर्चरन की बेटी थी, जिसे घुड़सवार सेना का खिताब मिला था और लेवल दस योद्धा था, जिसके पास ताकत और रक्षा का एक प्राथमिक डबल रून था। वह ब्लैकरोज कैसल के गार्ड का वर्तमान उप कप्तान था। रिचर्ड ने इस जानकारी पर अपनी भौहें सिकुड़ी। कोको यहाँ मौजूद सभी लोगों में सबसे निचले दर्जे की थी, केवल इसलिए मौजूद थी क्योंकि उसके पिता एक शीर्षक वाले घुड़सवार थे। ये भी काफ़ी हद तक मजबूरी थी, ये देखते हुए कि वह केवल स्तर दस का था। उसके पास शीर्षक होने का एकमात्र कारण संभवतः ब्लैकरोज के लिए उसकी लंबी सेवा थी। ये शीर्षक विरासत में नहीं मिल सकता था। उसकी तुच्छ उपलब्धियों ने संकेत दिया कि यह प्यारे युद्ध के मैदान में लड़ने के लिए पर्याप्त साहसी नहीं था। यदि नहीं तो वह एक शीर्षक वाला शूरवीर हो सकता था जो कम से कम स्तर तेरह तक पहुँचने की क्षमता रखता था। कोको को फॉस्ट के पास भेजने में पियरे का असली इरादा स्पष्ट था। वह चाहता था कि वह किसी ऐसे व्यक्ति से शादी करे जो रुतबे और ताकतवर हो, और अगर किस्मत ने साथ दिया तो वह शुद्ध रक्त वाले आर्चरॉन को जन्म दे। हालाँकि, रिचर्ड ने पहली नज़र में ही देख लिया था कि 16 साल की उम्र में सिर्फ़ लेवल दो की जादूगरनी का मतलब है कि उसमें जादू की कोई प्रतिभा नहीं है। उसके शरीर ने और भी ज़्यादा खुलासा किया कि वह हाथापाई के लिए भी उपयुक्त नहीं थी। इस प्रकार, उसके पास सिर्फ़ उसका वंश बचा था, लेकिन रिचर्ड को वह भी बहुत समृद्ध नहीं लगा। उसके पिता उसके अंदर किसी भी वंश की क्षमता को जगाने में असमर्थ थे और ऐसा लगता था कि उसे अपनी मां की कमज़ोर काया विरासत में मिली है। कोको को फॉस्ट में आए एक साल हो चुका था और उसकी हैसियत को देखते हुए उसे सिर्फ़ एक ऐसी शादी के लिए नियुक्त किया जा सकता था जिसका विरोध करने का उसे कोई अधिकार नहीं था। अगर वह प्राचीन परंपराओं में से पहली परंपरा का पालन करने से इनकार करती तो उसे तुरंत आर्करॉन से निर्वासित कर दिया जाता, इसलिए उसे प्रोटोकॉल का पालन करना चाहिए। हालाँकि, ऐसा कहा जा रहा है कि हर आर्चरॉन को शादी के लिए नामित नहीं किया जाएगा। एक बार साथी तय हो जाने के बाद, परिवार को ये सुनिश्चित करने के लिए एक निश्चित मात्रा में सहायता प्रदान करनी थी कि दोनों पक्ष अपनी ताकत बढ़ाएँ और बेहतर संतान पैदा करें। कोको एक सुंदर लड़की थी, उसकी कोमल विशेषताएँ और कोमल आभा कई लोगों के दिलों को छूती थी, लेकिन उसकी कमज़ोर बनावट ने उसे फॉस्ट में एक साल बिताने के बावजूद बिना साथी के छोड़ दिया। आर्करॉन वंश को उग्र और हिंसक माना जाता था। सैकड़ों वर्षों से चली आ रही विवाह व्यवस्था ने यह स्पष्ट कर दिया था कि संतान पैदा करने के लिए दो शक्तिशाली माता पिता की आवश्यकता होती है, जिससे उनके वंश को जगाने की अधिक संभावना होती है। ये भी पाया गया कि यदि प्रत्यक्ष परिवार विवाह के बंधन में बंध जाए तो शुद्ध वंश की संतान को जन्म देना सबसे आसान होता है, विशेष रूप से वे जो सच्चे नाम वाले हों। कोको भी नहीं थी, और यही कारण है कि उसे किसी भी महत्वाकांक्षी आर्चरॉन द्वारा नहीं चुना गया। नेताओं ने भी इस बात को ध्यान में रखा होगा, इसलिए उन्होंने उसे खुद किसी के लिए नियुक्त नहीं किया। रिचर्ड ने एक बार फिर बॉलरूम में मौजूद लोगों की तरफ़ देखा और अपने सौतेले भाई बहनों पर ध्यान केंद्रित किया।
उसे इस भोज में शामिल होने वाले सभी लोगों के बारे में बहुत पहले से ही जानकारी मिल गई थी। वॉरेन, चौदह, लेवल पाँच तीरंदाज। वेनिंगटन, चौदह, लेवल आठ ब्लेज गार्जियन। वेनिका, चौदह, लेवल सात ब्लेज योद्धा। डेमी, पंद्रह, लेवल दस शार्प मास्टर। वॉरेन के अलावा, जो बाकियों से थोड़ा कमज़ोर था, ये कहा जा सकता है कि उनमें से कोई भी रिचर्ड की तुलना में कमज़ोर नहीं था। वेनिंगटन और वेनिका पहले से ही अपने वंश के जागने के संकेत दे रहे थे, उनके हमले भी अग्नि तत्व को नुकसान पहुँचा रहे थे। इसके अलावा, जादू में डेमी की प्रतिभा आश्चर्यजनक थी। रिचर्ड उसके स्तर से मेल खा सकता था अगर वह रनक्राफ्टिंग के बजाय जादू पर ध्यान केंद्रित करता, लेकिन एक जादूगर की भूमिका और शक्ति एक शार्प मास्टर के समान नहीं थी। लेकिन बेशक, रिचर्ड इस बॉलरूम में स्टार थे। डीप ब्लू के मास्टर के निजी प्रशिक्षु, लेवल आठ के जादूगर जो एक रन मास्टर भी थे, और उनके पास आकर्षक रूप था जो उनके एल्वेन वंश से आया था जो उन्हें बाकी लोगों से अलग करता था। इसके अलावा, गैटन ने व्यक्तिगत रूप से रिचर्ड की रक्तरेखा का मूल्यांकन अपने रक्तरेखा के बराबर किया था। यह अपने आप में पागलपन था। यह अब कोई रहस्य नहीं था कि गैटन का एक सच्चा नाम था, जिसका मतलब था कि रिचर्ड के पास अंततः एक रनमास्टर होने के अलावा उसका अपना सच्चा नाम भी होगा। इससे ये स्पष्ट हो गया कि वैनिका और डेमी उस पर तीखी निगाहों से घूर रही थीं। वे दोनों ही लंबी थीं, उनका रूप उनके जीन के पैतृक पक्ष की ओर अधिक झुका हुआ था, साथ ही वे हॉट और चुलबुली भी थीं। उन्होंने लगभग एक जैसी शाम की पोशाकें पहनी हुई थीं, जिसमें गहरी नेकलाइनें थीं, जो उनके सुंदर कर्व्स को छिपाने के लिए कुछ भी अनावश्यक नहीं था। न केवल पोशाकें उनके शानदार स्तनों को उभार रही थीं, बल्कि पोशाक में ऊँची स्लिट्स भी उनके आकर्षक पैरों को दिखा रही थीं। यह विशेष रूप से वैनिका के लिए सच था। हालाँकि वह डैमी से एक साल छोटी थी, लेकिन एक लड़ाकू बनने के कारण उसके कामुक स्तन ऐसे दिख रहे थे जैसे कि वह उसकी पोशाक से बाहर गिर जाएगा। वेनिंगटन बहुत शांत था क्योंकि वह रिचर्ड को देख रहा था, साथ ही अन्य युवतियों को भी देख रहा था। ये वॉरेन था जो उसे अजीब तरह से देख रहा था, उसकी निगाह में एक निर्विवाद ईर्ष्या और कुछ घृणा भी थी। यहाँ एक शाखा परिवार का एक और लड़का था जो क्षमता और उम्र में वॉरेन के बराबर था, लेकिन वह इस मामले में बहुत अधिक संयमित लग रहा था। वे तीनों स्पष्ट रूप से डेमी और वैनिका में रुचि रखते थे, साथ ही एक और सुंदर और उत्तेजक युवती जिसने बहुत ध्यान आकर्षित किया। उनमें से किसी ने भी कोको पर ध्यान नहीं दिया। उसे अपना साथी बनाना लगभग त्रासदी के लिए खुद को समर्पित करने के समान था। शक्ति की दुनिया में सुंदरता सबसे बेकार चीज थी। इसके विपरीत वैनिका और डेमी दोनों को अपने साथी चुनने का अधिकार था और डेमी परिवार में भी एक महत्वपूर्ण हित थी। उसने छोटी उम्र में ही असाधारण प्रतिभा का प्रदर्शन किया था और अपने निर्णायक शांत स्वभाव के कारण वह कई लोगों को अगली एलिस लगती थी। रिचर्ड के मामले में यह और भी आगे बढ़ गया। उसके आने के दो दिन बाद ही लोग उसके अगले गैटन बनने की संभावना पर चर्चा करने लगे थे। कहने की ज़रूरत नहीं कि यह खुले तौर पर स्वीकार किया गया था कि वह अपने पिता के स्तर की शक्ति तक कभी नहीं पहुँच पाएगा, लेकिन ये तथ्य कि वह एक रन मास्टर बनेगा, निश्चित रूप से किसी के खून में उबाल ला देगा। दोनों ही पूरी तरह से अलग अलग संभावनाएँ थीं। रिचर्ड को युद्ध में खुद को साबित करने की ज़रूरत नहीं थी। एक रनमास्टर के रूप में उसकी पहचान ही इस हॉल में मौजूद सभी युवाओं को अपेक्षाकृत लंबे समय तक दबाने के लिए पर्याप्त थी।
साधारण रूनमास्टर दो से तीन प्राथमिक रून शूरवीरों को तैयार कर सकते थे। अगर कोई शक्ति की एक सरल तुलना करे, इनमें से एक रून शूरवीर की बिक्री से निर्माण की लागत पूरी हो जाएगी और यहाँ तक कि शेष में से एक भी यहाँ के युवाओं के पूरे समूह को आसानी से खत्म करने में सक्षम होगा। यह अपनी तरह की एक असाधारण युद्ध क्षमता थी। हॉल में मौजूद हर युवती सामान्य रूप से सुंदर थी, जबकि युवा लड़के वीरता में चमक रहे थे। वैनिका और डेमी अपने माता पिता और पराक्रम के कारण उनमें से सबसे अधिक करिश्माई थे। ये डेमी के लिए विशेष रूप से सच था, क्योंकि उदासीनता पुरुषों के भीतर गहरी कामुक इच्छाओं को जगा सकती थी। उसके सुडौल पैर और सुडौल शरीर ने यह भी स्पष्ट कर दिया कि दूसरे युद्ध के मैदान बिस्तर पर उसका प्रदर्शन युद्ध में उसके उपहार के बराबर होगा। रिचर्ड एक कोने में अकेला खड़ा था, हाथ में शराब का गिलास थामे हुए। वह कभी कभी ताज़ी हवा लेने के लिए अपना कॉलर ढीला कर लेता था। उसे उच्च तापमान से डर नहीं लगता था, लेकिन उसे सल्फर की गंध बिल्कुल पसंद नहीं थी, और इस तरह के औपचारिक अवसरों को वह और भी नापसंद करता था। शाम का सूट जो उसने पहना हुआ था, उसकी कीमत लगभग एक हज़ार सोने की थी, और उसे परिवार के गृहस्वामी द्वारा विशेष रूप से नियुक्त एक शीर्ष दर्जी ने व्यक्तिगत रूप से सिल दिया था। इस पोशाक में रिचर्ड का विशिष्ट आकर्षण पूरी तरह से सामने आया, जो उसके एल्विश और आर्चरॉन रक्त के मिश्रण का उत्पाद था। फिर भी, इसने रिचर्ड को अपने जादुई वस्त्रों की और भी अधिक याद दिलाई। उन्हें अपने वस्त्र बहुत पसंद थे क्योंकि उनमें जादू था। लड़ाई के दौरान वे अराजकता के बावजूद किसी की एकाग्रता को बढ़ा सकते थे, जिससे जादू को सफलतापूर्वक पूरा करने की संभावना बढ़ जाती थी। चूँकि यह एक स्थायी वृद्धि थी, इसलिए यह बहुत महंगी थी। हालांकि वास्तविक युद्ध के बाहर इसका बहुत व्यावहारिक उपयोग नहीं था, लेकिन इसकी कीमत संग्रहीत युद्ध प्रकार के जादू के लिए वृद्धि से दस गुना अधिक थी। इसलिए बहुत कम लोग इसे प्राप्त करना चाहेंगे। हालांकि ये रिचर्ड के लिए सबसे महत्वपूर्ण वृद्धि थी, और ऐसा केवल इसलिए था क्योंकि यह रनक्राफ्टिंग में उसकी सटीकता को और बेहतर बना सकता था। रिचर्ड पहले से ही उस विशेष जादू के प्रभाव में रहने और काम करने का आदी था, और सूट में इसकी कमी के कारण ये बदलाव विशेष रूप से असहज महसूस हुआ। एक बेहतरीन दर्जी द्वारा बनाया गया कपड़ा केवल एक हज़ार सोने के बराबर का होता है, लेकिन रिचर्ड का वह लबादा कम से कम दस गुना ज़्यादा कीमती था। जादू की दुनिया और साधारण दुनिया के बीच लागत में यह अंतर था, जिसे कभी पाटा नहीं जा सकता था। रिचर्ड ने बिना किसी दिलचस्पी के अपने गिलास में शराब घुमाई और लाल रंग के तरल को कप के अंदर की ओर घुमाया। उसी समय वह चुपचाप समय की गणना करने लगा। भोज शुरू हुए अभी आधे घंटे से थोड़ा ज़्यादा ही हुआ था। इसका मतलब था कि इस कठिन परीक्षा के खत्म होने में अभी भी कम से कम ढाई घंटे बाकी थे। यह अवधि पहले से ही रिचर्ड द्वारा आमतौर पर ध्यान सत्र के लिए लिए जाने वाले समय के बराबर थी, जो उसके मानस भंडार में कम से कम दसवें अंक की वृद्धि थी। किसी व्यक्ति के मन या ऊर्जा को बढ़ाने के लिए बहुत सारे शॉर्टकट नहीं थे। व्यक्ति को दृढ़ता और दृढ़ संकल्प पर निर्भर रहना पड़ता था, जो समय के अंतहीन विस्तार में धीरे धीरे सुधार करता था। इसका ये भी मतलब था कि अगर रिचर्ड लगातार तीस साल तक ध्यान के अलावा कुछ नहीं करता तो वह अपने मन के मामले में एक महान जादूगर बन जाएगा। बेशक, शायद ही कोई ऐसा व्यक्ति था जो लगातार तीस साल तक ध्यान कर सकता था, लेकिन रिचर्ड जिस ध्यान तकनीक का उपयोग कर रहा था, वह पहले से ही नॉरलैंड की सर्वश्रेष्ठ तकनीक के करीब थी। डीप ब्लू से प्राप्त किसी भी चीज़ के करीब कुछ भी नहीं होगा।
जब वह लेवल 10 पास कर लेता तो वह शेरोन की व्यक्तिगत ध्यान तकनीक, डीप ब्लू फैंटेसी के शुरुआती हिस्सों को सीखना शुरू कर पाता। जब वह अपने प्रोफेसरों के स्तर पर पहुँच जाता तो वह डीप ब्लू ड्रीम का अभ्यास करने में सक्षम हो जाता। आखिरकार, एक बार जब वह खुद पौराणिक क्षेत्र में कदम रखता तो वह डीप ब्लू एरिया का अभ्यास करने में सक्षम हो जाता। डीप ब्लू से बाहर निकलने के बाद ही रिचर्ड को एहसास हुआ कि शेरोन का निजी प्रशिक्षु होने का क्या मतलब है। अपने लक्ष्यों को पूरा करने के लिए बहुत कुछ करना था और लगातार कामों पर ध्यान देना था। रिचर्ड समय के पीछे पागल था। अपने बोझ के मजबूत उद्देश्य और माहौल के बावजूद वह खुद को बिल्कुल भी उत्साहित नहीं कर पाया। वास्तव में साथी चुनने में बहुत ज़्यादा प्रतिबद्धता नहीं थी। ज़्यादातर मामलों में वे सिर्फ एक बिस्तर साझा करने वाले लोग बन जाते थे और एक वंशज के जन्म के बाद अलग अलग रास्ते अपना लेते थे। रिचर्ड बहुत पहले ही एक पुरुष बन चुका था, इसलिए स्वाभाविक रूप से उसे महिलाओं से घृणा नहीं थी या वह उनका विरोध भी नहीं करता था। इसके अलावा डेमी और वैनिका में से प्रत्येक के अपने अपने आकर्षक गुण थे और बाकी लड़कियां भी बहुत बुरी नहीं थीं। बिस्तर में साथी के रूप में वे निश्चित रूप से मानक से ऊपर थीं। फिर भी उसके पास साथी चुनने के विचार को अस्वीकार करने का एक कारण था। ये पूरी प्रक्रिया आर्चेरोन्स के साथ जुड़ी हुई थी, एक परिवार जिसका प्रतिनिधित्व गेटन करता था। रिचर्ड ने कोई कदम नहीं उठाया, लेकिन इसका मतलब यह नहीं था कि बाकी लोगों ने भी ऐसा नहीं किया। शाखा परिवार का युवक बहुत पहले ही दो लड़कियों के साथ अंतरंग हो चुका था, जो शाखाओं से ही आती थीं। जानबूझकर या अन्यथा वे अपने संवेदनशील क्षेत्रों में एक दूसरे से टकराते थे और इतने समझदार बने रहे कि अपने से उच्च दर्जे के किसी व्यक्ति के साथ साझेदारी करने का प्रयास नहीं किया। युवक के पास केवल एक ही साथी था, हालांकि दोनों लड़कियां उसके लिए होड़ कर रही थीं। युवक की क्षमता और वंश काफ़ी अच्छा था, इसलिए वह स्वाभाविक रूप से उनका सबसे अच्छा विकल्प था। आर्चरन परिवार पिछले सैकड़ों सालों में अनगिनत खोजों पर गया था और कई वयस्क पुरुष युद्ध के मैदान में मारे गए थे। इस प्रकार परिवार में महिलाओं की तुलना में पुरुष कम थे। इसके अलावा उनकी प्राचीन रक्त रेखा ने उनके लिए सामान्य मनुष्यों की तुलना में प्रजनन करना बहुत कठिन बना दिया। नॉरलैंड में एक औसत मानव का जीवनकाल लगभग सत्तर वर्ष था, जबकि गर्भावस्था की अवधि छह महीने थी। एक औसत महिला दो साल में तीन बच्चों को जन्म दे सकती थी। हालांकि आर्चरन को संभवतः एक बच्चे को गर्भधारण करने में औसतन तीन साल लगे। गर्भावस्था की अवधि के साथ एक बच्चे के जन्म में लगभग चार साल लगेंगे। जन्म के समय में छह गुना वृद्धि अल्पावधि में महत्वपूर्ण नहीं लग सकती है, लेकिन अगर कोई बच्चे के वयस्क होने से 16 साल की अवधि को व्यापक रूप से देखता है तो ये सब इस तथ्य में बदल जाएगा कि प्रत्येक आर्चरन दंपति केवल चार संतानों को जन्म देने में सक्षम होगा, जबकि अन्य 24 को जन्म देते हैं। जैसे जैसे दूसरी पीढ़ी वयस्क होती गई और प्रजनन शुरू हुआ, यह अंतर केवल बढ़ता ही गया। एक सदी बाद अंतर को पाटना असंभव होगा। जब युद्ध की बात आती है, चाहे महाद्वीप पर हो या अस्तित्व के विभिन्न अन्य स्तरों पर, समुदाय की जनसंख्या हमेशा एक महत्वपूर्ण कारक होती है। भले ही सभ्यता की शक्ति का शिखर समय की सीमाओं को पार करने में सक्षम हो, लेकिन प्रभावकारिता सीमित होगी। कोई भी विरासत चाहे कितनी भी दुर्जेय क्यों न हो, उसे रक्तरेखा के माध्यम से पीढ़ियों तक पारित और बनाए रखने की आवश्यकता होगी। इस प्रकार इसने आर्करॉन के प्राचीन लेकिन दिव्य प्रथम शासन को जन्म दिया।
इस समस्या के समाधान के लिए प्रत्येक आर्चरॉन के कई गैर आर्चरॉन साथी भी थे। इससे उनके बच्चे होने की संभावना बढ़ गई, लेकिन प्राचीन वंश भी कमज़ोर हो गया। पूर्वजों को उम्मीद थी कि इस तरह से पैदा हुए बच्चों की विशाल संख्या के साथ विशेष रूप से मजबूत वंश वाले बच्चे के होने की कुछ संभावना थी। रिचर्ड खुद इसकी सफलता का एक उदाहरण था। न केवल संतानोत्पत्ति में बहुत समय लगेगा, बल्कि इससे मां की शक्ति में भी काफ़ी कमी आएगी। बच्चा जितना अधिक प्रतिभाशाली होगा, मां की शक्ति में उतनी ही अधिक कमी आएगी। बेशक एक मजबूत मां कम कमजोर होगी, लेकिन ये केवल डेमी और एलिस जैसी महिलाओं पर लागू होता है जिन्होंने कम उम्र में ही असाधारण क्षमता का प्रदर्शन किया। साधारण आर्चरन महिलाओं के लिए उनकी सामाजिक स्थिति उनके द्वारा जन्म दिए गए बच्चे से निर्धारित होगी। यदि उन्होंने एक ऐसे बच्चे को जन्म दिया है जो वयस्क होने पर अपनी नसों में विरासत में मिली क्षमता को उजागर करने की बुनियादी आवश्यकताओं को पूरा कर सकता है, तो कबीला उसे एक अच्छी तरह से प्रदान की गई जिंदगी और अपने साथी को चुनने का दूसरा मौका देने का अधिकार देगा। और इस बार यह मजबूरी के बजाय एक विकल्प था। कई भाग्यशाली आर्करॉन महिलाएं इस तरह से समाज में ऊपर चढ़ी थीं, या उन्हें ऐसे पुरुष मिले थे जिनके साथ वे अपना बाकी जीवन अपने दूसरे साथी के रूप में बिता सकें। दोनों युवतियों ने जल्द ही युवक को लेकर खुलकर लड़ाई शुरू कर दी। हालांकि केवल अधिक प्रतिभाशाली युवकों को ही अपना साथी चुनने का अधिकार था, लेकिन अगर कोई इच्छुक जोड़ा एक दूसरे के साथ रहने के लिए आवेदन करता तो अनुरोध स्वीकार कर लिया जाता, जब तक कि ऐसा अधिकार रखने वाला कोई व्यक्ति हस्तक्षेप न करे। परिवार में ऐसे युवकों की संख्या सीमित थी। यह उन लोगों के लिए और भी सच था जिन्हें कई साथी चुनने का अधिकार था। भले ही वेनिंगटन, डेमी और वैनिका के पास अपनी प्रतिभा और माता पिता के कारण दो विकल्प थे, फिर भी उनके चुनाव को परिवार में उच्च अधिकारियों के माध्यम से जाना था। रिचर्ड यहाँ एकमात्र विशेष व्यक्ति था जिसे अपनी इच्छानुसार किसी को चुनने का अधिकार था। अगर वह वैनिका जैसी किसी को चुनता तो उसके अधिकार स्वतः ही समाप्त हो जाते। उसकी स्थिति ने उसे परिवार के भीतर निर्धारित कानूनों की अनदेखी करने की अनुमति दी। जैसे ही रिचर्ड अपने विचारों में डूबा हुआ था, उसने देखा कि डेमी अपने चारों ओर के लोगों के समूह को छोड़कर अचानक उसकी ओर चली आ रही है। मैं डेमी हूँ, मुझे आपकी छोटी बहन माना जा सकता है। रिचर्ड। डेमी की लंबाई रिचर्ड जितनी ही थी। उसके लाल बाल मुड़े हुए थे और उसकी पुतलियों की गहराई में एक धधकती हुई लौ जल रही थी, जो उसके वंश के जागृत होने का संकेत था। किसी भी आर्चरॉन के लिए मात्र पंद्रह वर्ष की आयु में अपने वंश को जगाना काफ़ी दुर्लभ था। लड़की भी बहुत खूबसूरत थी, उसका अहंकार उसके फिगर के आकर्षण को और बढ़ा रहा था। वह अहंकार निराधार नहीं था, उसके पास बहुत शक्ति थी। वह कोई सामान्य लेवल दस जादूगरनी नहीं थी, बल्कि एक शार्प मास्टर थी जो बहुत दुर्लभ थी। नेक्रोमेंसी जादू की एक शाखा थी। कर्समास्टर अपने प्रशिक्षण की शुरुआत में कमज़ोर थे, लेकिन समय के साथ साथ वे और भी मजबूत होते गए। लेवल दस के बाद वे आसानी से अपने ही लेवल के जादूगरों के साथ बराबरी कर सकते थे। उनकी सबसे अच्छी क्षमता प्रतिद्वंद्वी की शक्ति को कम करना और उनका ध्यान भटकाना था।
जब तक किसी के पास बहुत ज़्यादा मजबूत मैना रिजर्व न हो, कर्समास्टर से मिलने वाला कोई भी व्यक्ति सिरदर्द से पीड़ित हो सकता था। लेवल 10 पर कर्समास्टर समूह हमले भी कर सकते थे, जो सिर्फ ये दिखाने के लिए था कि युद्ध के मैदान में वे वास्तव में कितने भयानक थे। डेमी रिचर्ड की आंखों में सीधे देख रही थी क्योंकि वह उसके इतने करीब खड़ी थी कि उसके स्तन लगभग छू गए थे। सांस लेते समय उसकी छाती ऊपर नीचे हो रही थी, कभी कभी रिचर्ड से टकरा रही थी और वह थोड़ी कर्कश आवाज़ में बोल रही थी। रिचर्ड, मैं पिछले एक साल से पिता के साथ प्लेनर लड़ाइयों में शामिल हो रही हूँ और अब मैं सेना में एक योग्य जादूगर हूँ। आपको जो प्रोफाइल दी गई है उससे आपको मेरी ताकत के बारे में पहले से ही पता होना चाहिए, उसने गर्व से कहा। रिचर्ड को उसकी बातों से झटका लगा। वह इतनी कम उम्र में गैटन के साथ विमान में चली गई थी। असली युद्ध के मैदान अप्रत्याशित और हमेशा बदलते रहते हैं। युद्ध के मैदान में एक मजबूत सेना उसकी रक्षा करने से विचलित हो सकती थी और जादूगरों को पादरियों के बाद दूसरे स्थान पर प्राथमिकता दी जाती थी। तभी रिचर्ड को डेमी के अहंकार का पूरा एहसास हुआ। लड़की में बहुत सारी संभावनाएं थीं और वह बहुत ही जंगली थी। एक सच्ची आर्चरॉन। उसने आदत के अनुसार उसे ध्यान से देखा, लेकिन उनकी निकटता के कारण वह उसके पूरे शरीर को नहीं देख पाया। जब उसने नीचे देखा तो उसकी दृष्टि उसके स्तनों पर थी, उन पर डेटा उसके लिए प्रमुख होता जा रहा था। एक रनमास्टर की आदत के अनुसार उसने उन्हें एक से सात के पैमाने पर वर्गीकृत किया। डेमी के स्तनों का अंक निस्संदेह चार था, जबकि वैनिका का अंक पाँच के करीब था। जहां तक छः और सात का प्रश्न है, भले ही वे केवल समतुल्य रूनों जैसी किंवदंतियों में ही मौजूद न हो, फिर भी उन्होंने अभी तक कोई नहीं देखा था। हालांकि जब डेमी ने संपर्क किया तो उसे पता चल गया था कि मुसीबत आने वाली है। उसने अपने सारे अजीबोगरीब विचार बंद कर दिए, विनम्रता से जवाब दिया, हाँ, जब मैंने आपकी प्रोफाइल देखी तो मैं काफ़ी हैरान था। शार्प मास्टर काफ़ी दुर्लभ हैं, अगर किसी के पास उपहार नहीं है तो उनके मंत्रों की असली शक्ति को सामने लाना मुश्किल होगा। माफ़ करें, लेकिन अगर मैं गलत नहीं हूं तो आपने पहले ही एक रक्तरेखा क्षमता जागृत कर ली है, है ना? हाँ, मेरी रक्तरेखा क्षमता मेरे मंत्रों की प्रभावशीलता को बढ़ाती है, डेमी ने गर्व के साथ कहा। रिचर्ड एक बार फिर हैरान था, उसने अपने सामने खड़ी लड़की का पुनर्मूल्यांकन किया। दुनिया में रक्तरेखाएं बड़ी और छोटी में विभाजित थीं और यही बात उनके द्वारा दी गई क्षमताओं के लिए भी सही थी। नॉरलैंड में सामान्य वर्गीकरण में चार अलग अलग प्रकार की रक्तरेखाएं थीं, एक छोटी रक्तरेखा, एक मध्यवर्ती रक्तरेखा, एक बड़ी रक्तरेखा और एक पौराणिक रक्तरेखा। वर्गीकरण किसी व्यक्ति की रक्तरेखा द्वारा दी जा सकने वाली शक्तियों के स्तर और संख्या पर आधारित था। निचली रक्तरेखाएं केवल तीन या उससे कम प्रदान करती थीं, लेकिन प्रत्येक वंशज के पास अपनी शक्तियों को अनलॉक करने का अधिक अवसर था। एक मध्यम रक्तरेखा तीन से दस के बीच प्राप्त कर सकती थी, जबकि बड़ी रक्तरेखाएं और भी अधिक प्रकारों को जागृत कर सकती थीं। जहां तक पौराणिक रक्तरेखाओं की बात है, वे केवल प्राचीन, भयावह प्राणियों से आई थीं। ऐसी रक्तरेखा को जगाने की संभावना पौराणिक क्षेत्र में आगे बढ़ने जितनी ही कम थी। कम से कम पवित्र गठबंधन में पौराणिक रक्तरेखा वाला एक भी परिवार नहीं था।
आमतौर पर कोई व्यक्ति केवल एक ही रक्तरेखा क्षमता को अनलॉक कर सकता था। कुछ भाग्यशाली आत्माओं के पास दो या तीन हो सकते थे, लेकिन वे आमतौर पर कम रक्तरेखा में पैदा होते थे। किसी की रक्तरेखा का ग्रेड जितना अधिक होगा, जागृति की संभावना उतनी ही कम होगी। यह विमान के नियमों के अनुरूप भी था, जिससे जीवित रहने का पिरामिड बनता था। नॉरलैंड में रक्तरेखा क्षमताओं को स्वयं सात श्रेणियों में विभाजित किया गया था, ठीक वैसे ही जैसे रून थे। उन्हें शक्ति और उपयोग की संख्या के क्रम में क्रमबद्ध किया गया था, जिसमें स्तर छः और सात मूल रूप से केवल किंवदंतियों में मौजूद थे। उनके उपयोग से उन्हें कौशल, प्रतिभा और विशेष शक्तियों में विभाजित किया जा सकता था। कौशल सबसे आम थे, उन चीज़ों को संदर्भित करते थे जो बुलाए जाने पर किसी की क्षमता को बढ़ाते थे। इसमें रिचर्ड का अपना इरप्शन शामिल था, जो किसी की ताकत और गति को आधे से एक गुना तक बढ़ा सकता था। इरप्शन आमतौर पर सिर्फ एक स्तर एक शक्ति थी, लेकिन रिचर्ड के मामले में ये स्तर दो होने के लिए पर्याप्त मजबूत थी। प्रतिभाएं बहुत दुर्लभ थीं और तदनुसार बहुत अधिक शक्तिशाली भी। ये डेमी के बढ़े हुए मंत्र प्रभावों के समान था, जो एक क्षमता के रूप में स्तर तीन में आता है। इस श्रेणी में इसके समान कई थे, जैसे कि बढ़ी हुई मंत्र क्षति, मंत्रों की बढ़ी हुई पैठ, त्वरित कास्टिंग और इसी तरह की अन्य प्रतिभाएं। सभी में सबसे अच्छी प्रतिभा पैठ थी, जिसने जादू के प्रति प्रतिद्वंद्वी के प्रतिरोध के प्रभावों को कम कर दिया, लेकिन बढ़ी हुई क्षति भी अच्छी थी। साइलेंट कास्टिंग और इंस्टेंट कास्टिंग जैसी अन्य प्रतिभाओं के लिए उन्हें उनकी दुर्लभता के कारण स्तर चार और पाँच के रूप में वर्गीकृत किया गया था। विशेष शक्तियां अत्यंत दुर्लभ और शक्तिशाली थीं, अधिकांश स्तर चार या उससे ऊपर की थीं। इसका एक उदाहरण शेरोन की महान सम्मन शक्ति थी, जिसने उसके सम्मन मंत्रों को इतना सशक्त बना दिया कि उसकी शक्ति एक या दो स्तर तक बढ़ गई। ये स्तर छः की क्षमता होने के बेहद करीब थी। हालांकि नॉरलैंड के अरबों लोगों की तुलना में विशेष रक्तरेखा वाले परिवारों की संख्या दसवें हिस्से से भी कम थी। इसके अलावा एक शक्तिशाली रक्तरेखा होने का मतलब यह नहीं था कि उसे जगा पाना संभव हो। उदाहरण के लिए आर्चरॉन को ही लें, उनके अस्तित्व की सदियों में एक हज़ार से भी कम कब्रों के पत्थर परिवार की कब्रों तक पहुंच पाए थे। इससे पता चलता है कि किसी की रक्तरेखा को जगाना कितना दुर्लभ था। हालांकि इसने विशेष रक्तरेखा वाले परिवारों को बाकी लोगों से बेहतर बना दिया। आर्चरॉन के लिए भी अपनी रक्तरेखा को जगाने की कठिनाई के बावजूद वे अस्तित्व की कुछ ही शताब्दियों में इतने निपुण हो गए थे। लेकिन फिर भी किसी का वंश ही सब कुछ नहीं होता। भले ही किसी के पास बेहतरीन वंश क्षमताएं हों, जैसे कि अधिक से अधिक बुलाना, एक स्तर पंद्रह योद्धा आसानी से एक ही वार में स्तर दस जादूगर को मार सकता है। भले ही कोई व्यक्ति स्तर पाँच के सुआ के बजाय स्तर सात के तूफानी भालू को बुला सकता हो, भले ही वह कई को बुला सकता हो, योद्धा पलक झपकते ही उनका वध कर देगा। डेमी के पास रूप और प्रतिभा दोनों थी। वह प्रतिभाशाली होने के साथ साथ मेहनती भी थी और जोखिम उठाने का साहस भी रखती थी। अगर भविष्य में कुछ भी गलत नहीं हुआ तो वह बड़ी होकर गेटन के शूरवीरों में से एक के बराबर होगी। उसके जैसी युवा महिला सम्मान और प्रशंसा की पात्र थी। रिचर्ड ने जवाब में कहा, मेरी क्षमता विस्फोट है। सभी युवाओं ने वास्तव में अपना ध्यान रिचर्ड और डेमी पर केंद्रित कर रखा था।
उनमें से कई यह सुनकर ईर्ष्यालु दिखे कि उसने भी अपनी क्षमता का प्रदर्शन किया है, लेकिन वैनिंगटन और वैनिका की कोई खास प्रतिक्रिया नहीं थी। भले ही उन दोनों की अपनी क्षमताएँ अभी तक अनलॉक नहीं हुई थीं, लेकिन वे काफ़ी करीब थे। इसके अलावा, आग से संबंधित वर्गों के रूप में उनकी क्षमताओं के आग आधारित क्षति की श्रेणी में आने की काफ़ी संभावना थी। ऐसी कोई भी क्षमता रिचर्ड के विस्फोट के स्तर से अधिक होगी। दूसरी ओर, वॉरेन का चेहरा ईर्ष्या और तिरस्कार से भरा हुआ था। उसने अपनी सांस में भी बड़बड़ाते हुए कहा, ब, बस विस्फोट। हालाँकि बाकी लोगों ने शायद इस पर ध्यान न दिया हो, रिचर्ड ने लड़के की आवाज़ साफ सुनी। फिर भी उसने कुछ भी न सुनने का नाटक किया। जबकि विस्फोट एक सामान्य और औसत क्षमता थी, वॉरेन ने खुद अपनी खुद की क्षमता को अनलॉक नहीं किया था। जहां तक वॉरेन के प्रति घृणा और ईर्ष्या की बात है, रिचर्ड ने इसे भी दिल पर नहीं लिया। हर आर्चरॉन एक मेहनती प्रतिभाशाली व्यक्ति नहीं था जो बाकी लोगों के साथ मिलकर काम कर सके। वह विभाजन वास्तव में कुछ ऐसा था जो परिवार को नियंत्रित करता था। विस्फोट। डेमी एक पल के लिए हैरान रह गई, उसकी भौहें थोड़ी सिकुड़ गईं। ये वास्तव में आपकी कक्षा के अनुकूल नहीं है। ये वास्तव में दुर्भाग्यपूर्ण है, लेकिन ये बहुत अधिक चिंता का विषय नहीं है। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि आप एक रनमास्टर हैं, इसलिए इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपकी क्षमता बर्बाद हो गई है। आप इस बार बदकिस्मत थे, लेकिन भविष्य के लिए शुभकामनाएं। धन्यवाद। रिचर्ड ने अपना टोस्ट का गिलास उठाया और एक छोटा सा घूंट लिया। आमतौर पर कोई भी अपनी कक्षा चुनने के बाद अपनी क्षमता अनलॉक कर सकता है। अगर यह उनकी कक्षा से अच्छी तरह मेल खाता है तो यह उनकी शक्तियों को मजबूत करेगा। शेरोन और डेमी इसके आदर्श उदाहरण हैं। बहुत से परिवारों ने इसका ख्याल रखा। अगर परिवार की विरासत में मिली क्षमताएं सभी हाथापाई या योद्धाओं से संबंधित थीं, तो युवा पीढ़ी ज़्यादातर इसी तरह की कक्षाएं चुनती थी। हालांकि यह अधिक शक्तिशाली वंशों के साथ व्यवहार्य नहीं था, जिसमें हाथापाई और जादू या यहाँ तक कि देवत्व दोनों को शामिल करने की क्षमताएं थीं। हालांकि वे एक निश्चित डोमेन की ओर झुकाव रखते हैं, लेकिन परिवार के बच्चों को छोटी उम्र में अपनी कक्षा चुनने के लिए थोड़ी किस्मत की ज़रूरत होती है। आर्चरॉन के मामले में ये व्यापक रूप से ज्ञात था कि आधी क्षमताएं जादुई थीं और बाकी आधी हाथापाई, जिनका देवत्व से कोई लेना देना नहीं था। इस प्रकार जब आर्चरॉन का कोई बच्चा अपनी कक्षा चुन रहा था, तो ऐसा लग रहा था जैसे वे अपनी क्षमता के लिए सिक्का उछाल रहे हों। इतिहास में ऐसे कई मामले हैं जब लोगों ने असाधारण रूप से शक्तिशाली क्षमता अनलॉक करने के बाद वर्ग बदल दिया। आमतौर पर अगर कोई व्यक्ति लेवल तीन से आगे कुछ अनलॉक करता है तो वह अपने भविष्य की दिशा पर विचार करेगा और लेवल चार पर यह पूरी तरह से सार्थक हो जाता है। रिचर्ड कम से कम अभी के लिए असफल किस्मत का उदाहरण था। डेमी की शुभकामनाओं ने उसके द्वारा दूसरी क्षमता को उजागर करने की संभावना का संकेत दिया, जिसके पीछे अच्छे इरादे थे। वह पहले से ही जितनी आकर्षक थी, इसने रिचर्ड को उसके बारे में और भी बेहतर धारणा बनाने में मदद की।
वेनिंगटन भी हाथ में गिलास लेकर चला आया। वह मुस्कुराया, विस्फोट, मुझे भी यह अद्भुत कौशल चाहिए। मैंने पहले ही अपनी कक्षा चुनने में विश्वास की छलांग लगा ली है, लेकिन अभी तक मेरी क्षमता का पता नहीं चल पाया है। मुझे नहीं पता कि यह मेरी उम्मीद के मुताबिक संगत है या नहीं। अगर मुझे लेवल दो जादू की क्षमता जैसी कोई चीज़ मिलती है तो यह वास्तव में सिरदर्द होगा। इसके अलावा, डेमी, इरप्शन रिचर्ड के लिए उतना बेकार नहीं है जितना तुम सोचती हो। युद्ध के मैदान में यह एक महान उद्देश्य की पूर्ति करेगा। आपकी बात सही है, डेमी ने एक पल के विचार के बाद सहमति में सिर हिलाया। एक जादूगर के लिए सबसे कठिन कामों में से एक युद्ध के मैदान में अपने जीवन को बचाना था। निस्संदेह, विस्फोट किसी को खतरे के समय में मौत से बहुत तेजी से बचने में सक्षम करेगा। जहां तक रून मास्टर्स की बात है, उनका महत्व जादूगरों से कहीं ज्यादा है। उच्च स्तर के रून मास्टर्स को अपने विवेक से किसी भी समय युद्ध के मैदान से पीछे हटने का अधिकार था। ठीक है रिचर्ड, चूंकि आप पहले से ही एक रन मास्टर हैं, तो क्या आप कोई जादू से संबंधित रून बना सकते हैं? डेमी ने पूछा। वह जानती थी कि ज़्यादातर प्राथमिक रन मास्टर सिर्फ कुछ मानक रून ही बना पाते थे। रिचर्ड एक पल के लिए चुप हो गया, फिर बोला, मैं वास्तव में एक ऐसा बना सकता हूँ जो मैना को बढ़ाता है, लेकिन ये दूसरे दर्जे के रून से कमज़ोर है। क्या आप रुचि रखते हैं? डेमी की आंखें चमक उठीं, मन बूस्ट। क्या ये कस्टम रून है? इसका प्रभाव कितना है? मम्मा, और इसका प्रभाव तेरह से पंद्रह प्रतिशत के बीच है। मैं रून पूरा होने के बाद ही मानक जान पाऊंगा। डेमी की आंखें और भी चमक उठीं जब उसने चिल्लाते हुए कहा, इतनी अधिक वृद्धि दर और उतार चढ़ाव की सीमा इतनी कम। उसे स्पष्ट रूप से मैना बूस्ट रूनों की पर्याप्त समझ थी। मानक द्वितीय श्रेणी के रूनों में 15 प्रतिशत से 22 प्रतिशत के बीच उतार चढ़ाव होता था, जिसका मतलब था कि यह कस्टम प्राथमिक रून दूसरे दर्जे के खराब रूनों में से एक के बराबर था। फिर भी, इस रून को ले जाने के लिए बहुत कम क्षमता की आवश्यकता थी। मैना बूस्ट मैना संरक्षण में वृद्धि के समान था। पंद्रह प्रतिशत की वृद्धि डेमी को लगभग 400 अंकों के मैना के साथ एक अतिरिक्त चौथे दर्जे का अभिशाप डालने की अनुमति देगी। युद्ध क्षमता में यह वृद्धि एक जादू प्रभावशीलता रून द्वारा उसे दी जाने वाली वृद्धि के समान होगी। साथ ही ये वृद्धि उसकी अपनी ताकत के सापेक्ष थी, जो केवल शक्ति में वृद्धि के साथ बढ़ती थी। रिचर्ड ने स्वीकृति में अपना सिर हिलाया। डेमी ने गहरी सांस ली और अपनी प्रभावशाली छाती को बाहर निकालकर कहा, मुझे ये रून चाहिए। लेकिन मैं नहीं चाहती कि यह रून स्लॉट हो, मैं चाहती हूँ कि यह सीधे मेरे शरीर पर टैटू बन जाए। मैं पहले से ही किसी भी प्राथमिक रून का सामना कर सकती हूँ। उसके शब्दों से ऐसा लग रहा था जैसे वह किसी खास बात की ओर इशारा कर रही थी, जिससे रिचर्ड को कुछ अजीब लगा। उसने उसके शरीर पर एक आकस्मिक पता लगाने वाला जादू डाला, एक बुनियादी निदान परीक्षण जो रून मास्टर्स ये जानने के लिए इस्तेमाल करते थे कि उनके रूनों को कहाँ जोड़ा जाए। उसे वास्तव में स्थान का अनुमान लगाने के लिए जादू की ज़रूरत नहीं थी, लेकिन उसने अपने संदेह की पुष्टि करने के लिए इसका इस्तेमाल किया, क्योंकि स्थान बिल्कुल अकल्पनीय था।
डेमी के पास से पता लगाने वाला मंत्र चमक उठा और रिचर्ड की धारणा में उसकी छाती से लेकर पेट के निचले हिस्से तक का पूरा क्षेत्र प्रतिक्रिया में चमक उठा। यह एकमात्र ऐसा क्षेत्र था जहां उसने रून टैटू गुदवाया हो सकता था। रिचर्ड ने अचानक डेमी की उत्कट निगाहों को अपने ऊपर महसूस किया, जिसके कारण वह उसकी आंखों में देखने से कतराने लगा। यह अब एक अलग तरह का निमंत्रण था। वैनिका, क्या तुम्हें रून की भी जरूरत नहीं है? डेमी ने मुड़कर वैनिका को इशारा किया। वैनिका आगे बढ़ी और रिचर्ड की ओर देखते हुए बोली, मुझे भी एक सीधा टैटू चाहिए। रून के लिए एक प्राथमिक चपलता ही पर्याप्त होगी। मैं इसे भविष्य में बदल दूंगी। फिर एक और जासूसी मंत्र डाला गया, इस बार वैनिका के शरीर पर। जवाब में जादुई तरंगों ने उसकी पीठ से लेकर उसकी जांघों तक को ढक लिया। रिचर्ड को लगा कि उसके सिर में दर्द होने वाला है। वेनिंगटन ने हंसते हुए कहा, मुझे भी अब तुमसे थोड़ी जलन हो रही है, रिचर्ड। क्या तुम मुझे भी रून के साथ मदद कर सकते हो और मैं तुमसे और नाराज नहीं होऊंगा। मैं तुम्हें सामग्री दे दूंगा ताकि तुम मुझसे मजदूरी के लिए कम कीमत वसूल सको। हालांकि मुझे एक स्लॉट चाहिए। मुझे इस बारे में गलत मत समझो, लेकिन मैं लड़कियों से अलग हूँ। वेनिंगटन के शब्द, खास तौर पर दो लड़कियों के निमंत्रण पर उनका जोर, आग में घी डालने का काम कर रहे थे। इससे रिचर्ड का सिर दर्द और भी बढ़ गया। शुक्र है कि कुछ ही समय बाद युवाओं ने प्लेन युद्धों पर चर्चा शुरू कर दी। चर्चा इतनी गर्म हो गई कि रिचर्ड मुश्किल से बातचीत में एक शब्द बोल पाया। हालांकि डेमी ही एकमात्र ऐसी लड़की थी जिसने वास्तव में युद्धों में भाग लिया था, लेकिन वेनिंगटन और वैनिका को भी इससे संबंधित बहुत सारी जानकारी थी। युद्ध के लिए उनका उत्साह भी चौंकाने वाला था। कुछ मायनों में रिचर्ड को लगा कि उसके सामने ये लोग युद्ध के दीवाने पागल हैं। वॉरेन ने बातचीत में हिस्सा नहीं लिया। ये स्पष्ट था कि अब वह रिचर्ड से और भी अधिक नफरत करने लगा था, शायद उससे घृणा भी करने लगा था। डेमी जो उसके बगल में थी, वह खुद रिचर्ड के पास चली गई थी और फिर वैनिका को भी अपने साथ ले गई। उस समय वे दोनों उसे बहुत ही खुलेआम बहका रहे थे, जबकि उस शापित रिचर्ड ने वास्तव में मुश्किल से ही कोई प्रतिक्रिया दी थी। चीजों को बदतर बनाने के लिए वैनिका और डेमी का हार मानने का कोई इरादा नहीं था। कोई भी सीधा आदमी अंत में उनके बहकावे के लगातार तरीकों के आगे झुक जाएगा। वॉरेन ने शराब के गिलास भर भर कर पी लिए, लेकिन लाल रंग का तरल पदार्थ पहले से कहीं ज्यादा तीखा लग रहा था। उसके बगल में बैठी एक युवती उससे बात करने की कोशिश कर रही थी, लेकिन वह किसी की बात पर ध्यान नहीं दे रहा था। उसके दिल में जलते हुए क्रोध ने उसे रिचर्ड, डेमी और वैनिका के अलावा किसी और चीज़ के प्रति अंधा कर दिया था। अगला एपिसोड सुनने के लिए चैनल पर बने रहिए।